Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ tucks blouse, four tucks blouse की ड्राफ्टिंग प्लस यहाँ पर थ्योरी हम सीखेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर 4 टक्स ब्लाउज की थ्योरी लिख लेते हैं। देखिए हम यहाँ पर बिना बेल्ट वाला 4 टक्स ब्लाउज बना ले। तो सबसे पहले हमें किन किन मेजरमेंट की ज़रूरत होगी वो यहाँ पर हम नोट कर लें। तो ब्लाउज की लंबाई चाहिए हमें, सबसे पहले हमें ब्लाउज की लंबाई चाहिए। इसके बाद शोल्डर हमारा 6 इंच है, यहाँ पर आर्म होल हमारा 6 इंच है, चेस्ट हमारे 34 इंच है, कमर हमारी 30 इंच है, नेक विड्थ, नेक की चौड़ाई हम यहाँ पर 3 इंच रखेंगे और नेक की लंबाई हम आवश्यकता अनुसार रखेंगे। नेक की लंबाई हमें अपने अकॉर्डिंग रखनी है कि हमें कितना जो बैक पार्ट में नेक या फिर फ्रंट पार्ट में नेक हमें कितना लंबा चाहिए। देखिए यहाँ नेक विड्थ चौड़ाई हम यहाँ पर अगर आपके चेस्ट 28 या 30 इंच हो तो हम यहाँ नेक की चौड़ाई 2.5 इंच रखेंगे। 2.5 इंच से ज़्यादा हमें नेक की चौड़ाई नहीं रखनी है। 28 और 30 इंच का छोटा साइज होता है, अगर आप यहाँ नेक की चौड़ाई ज़्यादा रख देंगे तो आपके शोल्डर गिरेंगे। तो यहाँ नेक की चौड़ाई याद रखिए, अगर आपका चेस्ट कम हो तो आप नेक की चौड़ाई भी कम रखिएगा। देखिए इस तरह से हमें यहाँ ये मेज़रमेंट की ज़रूरत होती है। इसके बाद आप विधि लिख लीजिए कि इसके लिए हम कपड़े को 2 फोल्ड कर कर निशान लगाएंगे। तो देखिए हमें सबसे पहले कपड़े को 2 फोल्ड करना पड़ेगा, दो भाग में हम कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। इसके बाद हम बंद भाग की तरफ से शोल्डर का निशान लगाएंगे। हम हमेशा जो हमारा बंद भाग होता है ये वाला, इसके चौड़ाई में इस तरह से शोल्डर का निशान लगाते हैं। तो हमें बंद भाग की तरफ से शोल्डर का निशान लगाएंगे और शोल्डर में से ही हम जितना हमारा 6 इंच शोल्डर है इसी में से हम नेक विड्थ भी निकालेंगे और बंद भाग की तरफ 3 इंच का गले का निशान लगा देंगे। सेकंड पॉइंट है, इसके बाद हम खुली भाग की तरफ से लंबाई आर्म होल का निशान लगाएंगे। लंबाई में हमें आर्म होल का निशान लगाना है। इसके बाद हम शोल्डर से आर्म होल का निशान लगाने के बाद हम इसे गोलाई दे देंगे। देखिए ये हमारा शोल्डर का निशान हो गया। इसके बाद हमने आर्म होल का निशान लगाया। तो आर्म होल के निशान के लिए हमने यहाँ पर लंबाई में इस, इस तरह से 6 इंच का निशान लगाएंगे और ये जो गोलाई है वो हम 1.5 इंच की यानी 1.5 इंच की हम यहाँ पर गोलाई देंगे। 4 पॉइंट है हमारा। इसके बाद हम चेस्ट का चौथा भाग प्लस 2 इंच मार्जिन कर चौड़ाई में निशान लगा देंगे। हमें यहाँ पर 34 इंच चेस्ट है तो हम यहाँ पर चेस्ट का चौथा भाग यानी कि चेस्ट, चेस्ट का 34 इंच को हम 4 से डिवाइड करेंगे। 4 से भाग देने पर हमारा आ जाएगा 8.5 इंच। तो 8.5 इंच पे हम 2 इंच प्लस करेंगे। तो जो चेस्ट का जो हम निशान लगाएंगे हमारे ब्लाउज में वो लगाएंगे हम 10.5 इंच का।
देखिए इस तरह से हम चेस्ट में साढ़े दस इंच चौड़ाई का चेस्ट का निशान लगाएंगे। और कमर, कमर हमारी तीन तीस इंच है तो कमर को भी हमें वन फोर्थ पार्ट यानी कमर को चार से डिवाइड करेंगे और उसमें टू इंच मार्जिन लेंगे। हमारा सिलाई और फिटिंग मार्जिन होता है टू इंच। तो देखिए हम यहाँ ड्राफ्टिंग पर समझते हैं कि आपको आपके नाप के अकॉर्डिंग किस तरह से कपड़े पर निशान लगाना है। तो सबसे पहले यहाँ पर देखिए मैंने यहाँ पर ब्लाउज का फ्रंट भाग तैयार किया है। जैसे जैसे हम हमारा फ्रंट पार्ट तैयार करेंगे वैसे ही हमारा बैक पार्ट भी तैयार होगा। फ्रंट पार्ट में हम tucks लगाएंगे और बैक पार्ट जो हमारा इस तरह से सिंपल होगा। देखिए मेजरमेंट दोनों का एक ही होगा। देखिए सबसे पहले यहाँ समझ लीजिए हमने शोल्डर का निशान किस तरह से लगाया है। देखिए सबसे पहले हमारा जो कपड़ा है वो टू फोल्ड है। हम दो भाग में इस कपड़े को फोल्ड कर लेंगे। ये टू फोल्ड हमारा कपड़ा है, टू फोल्ड कपड़ा है और ये वाली जो साइड है हमारी वो बंद भाग है। ये जो साइड हमारी बंद भाग है तो बंद भाग में हम इस तरह से लंबाई का निशान लगा। हमारी जो ब्लाउज की लंबाई है उसमें हम एक इंच मार्जिन करके प्लस कर कर निशान लगाएंगे। जैसे आपको अगर तेरह इंच रेडी ब्लाउज की लंबाई चाहिए तो आप चौदह इंच पर यहाँ पर निशान लगाएं। अगर आपको चौदह इंच ब्लाउज की रेडी लंबाई चाहिए तो आप फिर पंद्रह इंच पर यहाँ पर निशान लगाएं। तो हम ब्लाउज की जो लंबाई है उसमें एक इंच प्लस कर देंगे। इसके बाद हमारा लग जाता है शोल्डर का निशान। हमने लंबाई पर निशान लगा लिया। इसके बाद हम लगाएंगे इस तरह से बंद भाग की तरफ से चौड़ाई में शोल्डर का निशान लगाएंगे। तो ये सिक्स इंच का हमने शोल्डर का निशान लगा। आप आपके नाप के अकॉर्डिंग यहाँ पर निशान लगाएं। अगर आपको ब्लाउज के लिए परफेक्ट शोल्डर, आर्म होल और नेक विड्थ का चार्ट देखना हो तो मैंने अपने चैनल पर पहले ही अपलोड कर दिया। वहाँ आप आपके चेस्ट साइज के अनुसार आपके शोल्डर, आर्म होल और नेक विड्थ कितना रखना है ये आप आसानी से पता कर सकते हैं। तो मैं उसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, आप वहाँ जाकर चेक कर सकते हैं या फिर आई बटन में आप उस वीडियो को देख सकते हैं। तो देखिए यहाँ पर शोल्डर हमारा सिक्स इंच है। इसके बाद शोल्डर से इस तरह से हम लंबाई में, शोल्डर से इस तरह से लंबाई में हम आर्म होल का निशान लगाएंगे। ये हमारा आर्म होल का निशान है और इसको इस तरह से हम यहाँ पर चौड़ा कर देंगे। देखिए आर्म होल का निशान लगाने के बाद अब हमें चेस्ट का निशान लगाना होता है। तो चेस्ट का निशान किस तरह से लगाएंगे हम, चेस्ट का चौथा भाग हमारा साढ़े आठ इंच आया है और दो इंच हम यहाँ पर सिलाई मार्जिन रखेंगे। तो हमने यहाँ पर साढ़े आठ इंच, ये हमारा हो गया साढ़े आठ इंच चेस्ट का चौथा भाग, ये हमारा हो गया साढ़े आठ इंच पर हमने निशान लगाया चेस्ट के चौथे भाग में। प्लस ये जो हम निशान लगाएंगे टू इंच सिलाई और फिटिंग मार्जिन हम इसमें रखेंगे। तो यहाँ हमने इस तरह से निशान लगाना। इसके बाद हमारा ये, ये जो भाग हो जाता है ये हमारा कमर रहेगा। तो एक कमर का निशान लगाएंगे। तो कमर के लिए जितनी हमारी कमर है उसका चौथा भाग प्लस टू इंच। यहाँ हमारी कमर तीस इंच है तो तीस इंच का चौथा भाग हम यहाँ पर साढ़े सात इंच और उसमें टू इंच प्लस कर कर इस तरह से निशान लगा देंगे।
देखिए यहाँ इस तरह से हम निशान लगा देंगे। इसके बाद हमारी आ जाती है नेक विड्थ। तो नेक विड्थ जो हमारे शोल्डर का निशान लगाया उसी में से हम तीन इंच चौड़ा इस तरह से बंद भाग की तरफ से तीन इंच चौड़ा इस नेक का निशान लगाएंगे। ये तीन इंच हमें इसकी चौड़ाई रखनी है और लंबाई हमें छः या साढ़े छः इंच रखनी है। आप अगर चाहें तो इसे बड़ी या छोटी रख सकते हैं। ये हमारी फ्रंट पार्ट की नेक की चौड़ाई है। अगर आप बैक पार्ट में रखेंगे तो चौड़ाई हम तीन इंच रखेंगे और बैक पार्ट में आप लंबाई आपके अनुसार रख सकते हैं कि आपको पीछे के गले की लंबाई कितनी चाहिए। इसके बाद हमारा आ जाता है, ये हमने हमारे ब्लाउज की मेज़रमेंट लगा लिया, चेस्ट, कमर और शोल्डर का निशान लगा लिया। इसके बाद हम यहाँ पर देखिए ये डेढ़ इंच की हमने यहाँ पर आर्म होल की गोलाई देंगे। इस तरह से हम डेढ़ इंच की आर्म होल की गोलाई दे देंगे। अब हमारा आ जाता है टक्स। हमें 4 टक्स ब्लाउज बना रहे हैं तो हमें यहाँ चार टक्स लगाएंगे। तो सबसे पहला देखिए, सबसे पहला जो हमारा बड़ा और जो मेन टक्स होता है जिससे हमारे ब्लाउज की फिटिंग आती है वो हमारा आएगा शोल्डर के बीच में। देखिए ये हमारी कंधी है, कंधी के सेंटर में देखिए कंधी का सेंटर निकालिए इस तरह से और यहाँ नीचे यहाँ कमर के यहाँ पर हम इस तरह से कंधी के सेंटर में देखिए हमारा यहाँ पर कमर कंधी का सेंटर निकालेंगे और तीन इंच लंबा, तीन इंच लंबा और एक इंच चौड़ा इस तरह से हम यहाँ पर टक्स लगाएंगे। हमारे 4 टक्स ब्लाउज में सबसे बड़ा टक्स यही रहेगा और इसी टक्स से हमारे ब्लाउज की फिटिंग सही बैठती है। तो देखिए हमें तीन इंच लंबाई पर ये टक्स लगाना है और पहला टक्स हमें तीन इंच लंबाई पर लगाना है और चौड़ाई इसकी एक इंच रखनी है। इस तरह सेंटर पे आप निशान लगाएंगे तो आधा इंच चौड़ाई इस तरफ, आधा इंच चौड़ाई इस तरफ आप ऐसे निशान लगाएंगे। एक इंच इसे चौड़ा रखना है और तीन इंच इसकी लंबाई रखनी है। इसके बाद हमारा आ जाता है दूसरा टक्स। दूसरा टक्स हमारा लगेगा नेक की तरफ। ये जो हमारा आगे के भाग में जो हम नेक बनाएंगे उसके बाद हमारा ये जो ब्लाउज़ की लंबाई है, हमने नेक पार्ट कट कर लिया, उसके बाद जो हमारी ब्लाउज़ की लंबाई है उसके सेंटर में देखिए नेक आधा भाग इस तरफ और आधा भाग इस तरफ, ये ब्लाउज की हमारी लंबाई है। तो लंबाई में हमने ये नेक पार्ट कटिंग करने के बाद जो हिस्सा रहेगा उसको हाफ फोल्ड करेंगे। देखिए इस तरह से ये हमारी, ये जो हमारा लंबाई है इसके अंदर आधा, आधे बीच सेंटर में इसके हम निशान लगाएंगे। तो ये दूसरा टक्स हमारा यहाँ लगेगा ढाई इंच पर। ढाई इंच पर हमें इस तरह लंबाई पर निशान लगाना है और हम ये सिर्फ एक ही टक्स रहेगा जो हम एक इंच चौड़ाई में लगेंगे, बाकी हमारे टक्स जो हम लगाएंगे वो आधा आधा इंच की चौड़ाई में लगाएंगे। अब इसके बाद देखिए, इसके बाद हमारा ये जो हमारा पहला टक्स है इसकी डेढ़ इंच की दूरी पर ये हमारा दूसरा टक्स रहेगा।
इस आप यहाँ जो हमने पहला टक्स लगाया इसके डेढ़ इंच की दूरी पर ये हमें दूसरा टक्स हमारा यहाँ पर आएगा। अब तीसरा टक्स हम लगाएंगे आर्म होल के सेंटर से। तीसरा टक्स जो हमारा आएगा आर्म होल के सेंटर में, ये हमारा आर्म होल का सेंटर है और आर्म होल के सेंटर से हम यहाँ पर तीसरा टक्स लगाएंगे। तो तीसरे टक्स की लंबाई हमें साढ़े तीन या चार इंच रखनी है। जो हमने दूसरा टक्स लगाया था उससे डेढ़ इंच की दूरी पर ये टक्स आएगा, उससे डेढ़ इंच की दूरी पर हमें ये टक्स लगाना है। इसके बाद हमारा आ जाता है चौथा और आखिरी टक्स। चौथा टक्स हम यहाँ पर कमर से, देखिए ये हमारी कमर का हिस्सा है, इससे दो इंच ऊपर, कमर से दो इंच ऊपर हम ये टक्स इस तरह से लगाएंगे। इस तरह से ये तिरछा ये टक्स आएगा और इसकी लंबाई हम साढ़े चार से पाँच इंच रहेगी। ध्यान रखिए हमारे चारों टक्स की आपस की जो दूरी रहेगी वो डेढ़ इंच रहेगी। इसके बाद डेढ़ इंच की दूरी पर ये हमारा दूसरा टक्स, दूसरे टक्स की डेढ़ इंच की दूरी पर हमारा तीसरा टक्स और तीसरे टक्स की डेढ़ इंच की दूरी पर हमारा चौथा टक्स लगेगा। तो देखिए यहाँ पर आपने यह टक्स का देख लिया, आप इस तरह से ही इसे नोट कर लीजिए। इसके बाद आप यहाँ पर नोट लिख लीजिए कि हमें टक्स किस कैसे लगाने हम लगाने हैं। तो सबसे पहला टक्स, जो पहला टक्स हमारा आएगा शोल्डर के सेंटर को लेकर नीचे हम साढ़े तीन इंच, तीन या साढ़े तीन इंच लंबाई में व एक इंच चौड़ाई में टक्स लगाएंगे। पहला टक्स कहाँ आएगा हमारा, शोल्डर के सेंटर में। यहाँ पर तीन या साढ़े तीन इंच का हम यहाँ पर शोल्डर के सेंटर में यहाँ पर निशान लगाएं और इसकी चौड़ाई कितनी रखनी है, चार इंच। अब इसके बाद दूसरा, दूसरा टक्स हमारा आर्म होल के सेंटर से चार इंच का टक्स लगाएंगे। देखिए ये हमारा आर्म होल है, आर्म होल के सेंटर से इस तरह लंबाई में आर्म होल के सेंटर से हमें साढ़े तीन या चार इंच का दूसरा टक्स हमारा लगाना है। तीसरा टक्स हमें आगे के भाग के सेंटर में लगाना है। देखिए फ्रंट पार्ट में हम गला हमारा कटिंग कर लेंगे, उसके बाद जो भी भाग रहेगा उसको सेंटर में हम हमारा तीसरा टक्स लगाएंगे। इसके बाद हमारा लास्ट वाला टक्स है, कमर से दो इंच ऊपर हम पाँच इंच का एक टक्स लगाएंगे। देखिए ये हमारी कमर है, कमर से हमें दो इंच ऊपर, दो या ढाई इंच ऊपर इस तरह से तिरछे में हमें पाँच या साढ़े चार या पाँच इंच का टक्स लगाना है। तो इस तरह से मैंने आपको यहाँ पर जो हमारा 4 टक्स की ब्लाउज की ड्राफ्टिंग प्लस यहाँ पर थ्योरी समझा दी है। I hope आपको मेरा वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you for watching.